हलो व्रिवान, वेलकम टू फार्मारोक्स यूटूब चैनल, फार्मारोक्स की यूटूब एजूकस्ने चैनल में आपका स्वागत है आज की वीडियो लेक्चर में हम डीटेल में स्टेडी करेंगे डियाफलाजा कॉट टाबलेट के बारे में तो हम सिखेंगे उसके बेजिक जिए के बने के कौन से अलग-उलग मेडिकल कंडिसन को टृत करने के लिए डियाफलाजा कॉट यूजे के ज़ते उसके डोस के बारे में सिखेंगे जानेंगे उसके side effect and warning and contraindications के detail study करेंगे और सिखेंगे कि कौन से अलग-अलग medical conditions को treat करने के लिए Deflaza court के tablet यूज़ के जो अलग-अलग strength में होते जैसे कि 6 mg के strength में भी उसके tablets अविलेबल होती हो साथ साथ 30 mg में भी अविलेबल होता है तो जानते हैं detail में Deflaza court के बारे में एक्सपेट लेक्चर बायमर सर असिस्टाम प्रोफेसर और फाउंडर फार्मरोक्स सबस्क्राइब करें हमारा चैनल फार्मरोक्स सीखे अलग-अलग बीमारियों के बारे में उनके उपचार के बारे में medicine कूर्स के अंदर कि आप कौन सी दवा उसमें यूज़ करेंगे उनके dose, side effect, warnings contraindications वो भी एक साल तक affordable price में फार्मरोक्स के बुबर तो ये course जोईन करने के लिए हमें WhatsApp करें या फिर फार्मरोक्स की app को डाउनलोड करें contact number है 9016312020 हमारे second channel को भी subscribe करके support करें link description box में मिल जाएगी अब समझते हैं डाफलाजा कौर्ट के बारे में तो ये ऐसे class का medication है कि जिसको हम steroids कहते हैं और ये medications के पास दो तरह की property है एक है वो immunomodulatory agent के तोर पे काम करता है और साथो साथ anti-inflammatory उसके पास section पे जिसके करण ये क्या करता है कि जो सूजन और सूजन के करण होने वाले जो दर्द होते हैं उसको काम करता है फिर जो autoimmune disorders होता है उसको भी ये medications ठीक करता है जैसे कि जो immunological disorders होते है या फिर जो inflammatory conditions जो हम कहे थे कि जहाँ पे आपके सरीर के अंदर सूजन है कहीं भी भी सूजन है आपके सरीर में तो इसको काम करने का काम करेगा ये deflazocot tablet तो steroidal medication है तो ये खास आप दियान रखें उसके basic use के बारे में समझे तो specially deflazocot जो है वो inflammation जहाँ पे आपके सरीर में होता है या फिर जो autoimmune conditions होती है वो दोनों को treat करने के लिए use किया जाता है ऐसे medical condition कि जहाँ पे आपके सरीर के अंदर inflammation है सूजन है या फिर आपको कोई autoimmune disorder है जिसे कि arthritis के condition है कि जिसको हम गठिया रोग भी कहते है वात रोग भी कहते है तो उसको redness हो जाती है जहाँ पे swelling होता है वाँ पे फिर दर्द भी होता है तो वो सभी को काम कर देते बिकोज जो inflammation के लिए responsible जो mediators होते है chemicals जो release होते है उनकी effect को block करके यह medication जो वो काम कर देगी जो specially responsible बनते है inflammation के लिए इस तरह से आपको यह medication relief देता है inflammation के अलग-अलग symptoms में से और आपका दर्द वगिरा काम करता है तो उसके दो version है 6 mg के tablet available है और 30 mg का भी उसके doses form available है 12 mg में भी उसके tablets जो है वो market में available हूँ यह खास कर uncoated tablets रहते हैं तो अब उसके basic use के बारे में हम detail में समझे तो जो acute interstitial nephritis इसकी जो condition कहते हैं कि जो आपके kidney के अंदर जो nephron का बाग होता है वहाँ पे आपको सूजन है फिर anaphylaxis जो condition अचानक से होती है suddenly आपके body के अंदर allergic reactions develop हो रहे हैं उसके करण सूजन हो रही है pain हो रहा है swelling हो जाती है चाहे रहे पे तो उसको ठीक करता है medication औस तमा के जो symptoms होते उसको भी treat करने में help करता है फिर जो autoimmune anemia की जो condition कहते है crons disease dermatomyositis की जो condition है फिर ideopathic thrombocytos panic purbura की जो condition हम कहते है फिर juvenile chronic arthritis की जो कम age के बच्चों के अंदर जो खास कर arthritis जो देखने को मिलता है गठिया रोग देखने को मिलता है उनको भी ये medication यूज़ की जाती है फिर severe hypersensitive reactions जब होते है कि जिसको हम anaphylaxis भी कहते है तो उसके इलाज में भी deflazacot यूज़ किया जाता है फिर immunosuppression के तोर पे transplantations के दोरान जो है वो यूज़ किया जाता है फिर acute and lymphatic जो leukemia की जो condition जो blood cancer रेकता रहा कि हम condition कहते हैं फिर malignant lympho मतलब कि जो cancer होते है तो cancer में भी ये medication जो है वो useful साबित होती है इसके लाब भी उसके बहुत सारी usage जैसे की multiple myeloma की वो भी एक टाइप का cancer है फिर muscular dystrophy की condition rheumatoid arthritis की जो एक autoimmune disorder की वहाँ पे भी आपके जो joints होते हैं वहाँ पे sujan pain दर्द वगिरे की condition होती है फिर polymyglia rheumatica की जो condition है nephrotic syndrome से pamphigus की condition है polyarteritis nodosa की condition या फिर pyoderma gangrenosum की condition sarcoidosis की condition फिर SLE की condition हो जो हम कहते है कि systemic lupus erythematosus को जो condition हम कहते है ulcerative colitis की condition तो यह सभी medical conditions को treat करने में help करता है deflazacord tablet वहले कि बहुत सारे medicated uses के because यह एक steroid class का medication है कि जिसके करन multiple उसके आपको use देखने को मिलती है तब उसकी mechanism हम देखे तो कैसे यह medication काम करता है तो यह specially जो glucocorticoid receptor होते है उनके थुरू अपनी pharmacological action देता है और anti-inflammatory immunosuppressive effect देता है कि जिससे जो sujan pain दर्द के जो mediators होते है या फिर जो autoimmune disorders जोते है उनकी भी severity को यह medication कम करती है और अपनी pharmacological action देती है उसके dose के बारे में हम समझे तो जो initially जो dose होता है वो 60 से लेकर 120 mg per day होता है कि जब भी treatment start की जाते तो शुरूआत में यह dose दिया जाता है 60 से लेकर 150 mg per day या फिर जो maintenance dose से भी आप treatment start कर सकते हैं 6 से लेकर 18 mg per day यह जो tablet है 6 mg के यह patient खास कर दिन में तीन बार ले सकता है या फिर दिन में दो बार भी वो use कर सकते हैं या फिर अगर condition ज़्यादा खराब है तो उस वक 30 mg के tablet दिन में दो या तीन बार patient खास सकता है Children's के लिए हम बात करें तो 0.25 से लेकर 1.5 mg per kg per day के हिसाब से या फिर alternative day पे उसका dose बच्चों को दिया जाता है उसके कुछ side effects से जैसे कि नेजो pharyngitis मनले की आपका जो throat का बाग है कि आप यहाँ पे जो throat का बाग देखो या फिर आपका जो nozzle passes का यह जो area होता है तो वहाँ पे आपको inflammation करवा सकती है और उसके करण आपको running nose के symptoms develop हो सकते है sore throat जैसा होना मैं गले में खारा सुना फिर सिर्दर्द वगेरा होना तो ऐसे कुछ side effects develop होते है उसके करण फिर आपके भूख बढ़ सकती है because यह steroid है तो steroids के side effects रहे देगे भूख बढ़ाती है आपकी आपका weight gain हो सकता है frequent urination मतलब कि बार बार पेसा आप करने जाना पड़े ऐसा कई बार feel होता है kissing syndrome हो सकता है cough या फिर abnormal heart grade कि आपके बालों का विकास abnormal हो सकता है यह medication के जिसको abnormal hair growth का आजाता है और कुछ cases में obesity जैसे side effect मले कि आपका weight gain होना और उससे आप obesity जैसा जो है वाँ fail करते है अब उसके कुछ contraindication से मले कि कब आप यह medication को ना खाए तो अगर आप pregnant है तो pregnant के दोरान use ना करे अगर आपके kidneys कराब है या फिर आपके kidney disease है तो proper precautions के साथ ही यूज की जाते है या फिर उसको average किया जाता है फिर आपको steroid के hypersensitity है फिर आपको inactive tuberculosis है या फिर untreated tuberculosis है लेकि टीबी के दोरान यह medication use ना करे harpes simplex infection है आपके आखों का या फिर आपको infection है आखों के अंदर या फिर कहीं भी आपकी body में fungus के करन तो भी यह medication को use ना करे और आपके सरीर के अंदर thyroid hormones का level कम है तो भी deflasa cord को लेना avoid करे तो यह सब भी conditions में deflasa cord को use नहीं की जाती और एक और चीज़ यह कि अगर कोई भी side effect ज्यादा खराब हो रही है तो भी यह medication को ना ले कोई allergic reactions डेवलोफ हो रही है या फिर यह medication लेने के बदा uncomfortable feel करते तो भी आपके doctor या फिर pharmacist को बदा के medication change करने जाए तो ऐसे इसी के medicine course में अलग-अलग दवाईयों के बारे में उनके use क्या होते है डोज side effect, warning, contraindications एक साल तक affordable price में PharmaRox के पुपर तो course जोइन करने के लिए में WhatsApp करे 901631 2020 पे तो course एकसेस करें एप उपर हमारी PharmaRox Android user Android app download कर सकते है iPhone user app store से link description box में मिल जाएगी हमारे second channel को भी subscribe करे link हमने आपको description box में दे दी है good luck and all the best